सो हाय गाइस, मैं हूं प्रिंस, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रिंस बाप में। क्या गाइस आप भी custom room create करना चाहते हो? One v one, two v two, three versus three and four versus four. तो गाइस इस वीडियो को अंत तक वॉच करते रहना। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं अगर आपके पास customcard नहीं है फिर भी आप कस्टम कैसे खेल सकते हो। तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है, इस वीडियो को अंत तक वॉच करना। चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद आपको गेम मोड के ऊपर टैप कर देना है। जैसे हम गेम मोड के ऊपर टैप करते हैं, नीचे ऑप्शन है कस्टम का, कस्टम के ऊपर अगेन आपको टैप कर देना है। इसके बाद गाइस मैं आपको बता देता हूं, अगर आपके पास customcard नहीं है तो आप फ्री में गेम कैसे खेल सकते हो। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं जहाँ पर कस्टम खेले जा रहे हैं। तो गाइस आप किसी के ऊपर भी टैप करें और यहाँ से ज्वाइन करके आप कस्टम खेल सकते हो। काफ़ी सारे ऑप्शन ऐसे रहते हैं जिसमें आप आसानी से ज्वाइन हो जाओगे। तो गाइस मैं आपको बता देता हूँ आपको ज्वाइन कैसे करना है। चलिए गाइस ऊपर से सेकंड नंबर के ऊपर मैं टैप करता हूँ। जैसे मैं टैप करता हूँ ज्वाइन का बटन आ जाता है। सिंपली आपको ज्वाइन के ऊपर टैप कर देना है। इस तरह से गाइस आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप custom room kaise create कर सकते हो। सिंपली गाइस आप देख सकते हो नीचे एक क्रिएट का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको टैप कर देना है। तो गाइस इस तरह का एक पेज ओपन होके आ जाता है। फर्स्ट नंबर पे गाइस आपको अपने custom room का नाम लिखना होता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अपना नाम लिख दिया है, बाय डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है। इस सेकंड नंबर पे गाइस आपको पासवर्ड इंटर करना होता है। तो आप यहाँ पर पासवर्ड इंटर कर देना ताकि अननोन प्लेयर आपके custom room में ना जुड़ पाएँ। थर्ड नंबर पे आता है गेम मोड। यहाँ पर आपको गेम मोड सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं गेम मोड सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस मैं बात करने वाला था क्लास स्कोड के बारे में, तो मैं क्लास स्कोड के ऊपर टैप कर दूंगा। इसके बाद गाइस मैप आता है, आप यहाँ से मैप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर थ्री मैप अवेलेबल हैं, तो मैं फर्स्ट वाले मैप को सिलेक्ट कर लेता हूँ, बरमूडा। इसके बाद गेम मोड आता है, तो गेम मोड आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं स्क्वाड सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद गाइस आप नीचे देख सकते हो ड्रॉप लिस्ट है, तो ड्रॉप लिस्ट पे आपको जाना है और यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं कॉम्पिटिटिव मोड ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। सेकेंड लास्ट पे आप देख सकते हो प्लेयर का ऑप्शन है। मैं आपको बता देता हूँ इस, इसमें मैक्सिमम एट लोग जुड़ सकते हैं और minimum one versus one, two versus two, three versus three and four versus four आप खेल सकते हो गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें। अगर आप वन we one play करना चाहते हो तब भी प्ले हो जाएगा, कोई ज़रूरी नहीं कि इसमें एट लोग ही जुड़ें, मैक्सिमम एट आप ऐड कर सकते हो। लास्ट ऑप्शन आता है स्पेक्टेटर का। तो गाइस आप यहाँ से स्पेक्टेटर सेलेक्ट कर लेना। मैं बाय डिफ़ॉल्ट थर्टी ही सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेट कर सकते हो। इसके बाद गाइस आपको गेम पे आ जाना है। जैसे आप गेम पे आ जाते हो एक न्यू पेज ओपन होके आ जाता है। फर्स्ट नंबर पे लिखा है राउंड, तो गाइस यहाँ से आपको मैक्सिमम राउंड सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम मैक्सिमम राउंड यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं थर्टीन राउंड। इसके बाद गाइस एचपी आता है, तो एचपी आपको दो सौ रहने देना है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे बढ़ा भी सकते हो, पाँच सौ कर सकते हो, पचास कर सकते हो। तो मैं दो सौ इसे सेट कर लेता हूँ।
इसके बाद गाइस आ जाते हैं मूवमेंट स्पीड पे। यहाँ से गाइस हम अपने मूवमेंट स्पीड को सेट कर लेते हैं। तो गाइस मैं हंड्रेड परसेंट पे रहने देता हूँ। अगर मैं ज़्यादा मूवमेंट स्पीड सेट करूँगा तो मेरी करेक्टर बहुत फास्ट रन करने लगेगी। अब गाइस नीचे के जितने भी ऑप्शन हैं उन सारे ऑप्शन को आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। गाइस अब आ जाते हैं हम राइट साइड वाले ऑप्शन पे और जैसे कि आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट कॉइन का ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पे, आपको उसके ऊपर टैप करना है और यहाँ से गाइस आपको अपना कॉइन सेलेक्ट कर लेना है। आपके पास जितना ज़्यादा कॉइन रहेगा आप उतना ज़्यादा परचेस कर सकते हो, वेपन ले सकते हो, ग्लू वाल ले सकते हो, ग्रेनेड ले सकते हो। तो गाइस आपको यहाँ से कॉइन सेट कर लेना है। मैं पंद्रह सौ सेट कर लेता हूँ। इसके बाद ईपी का ऑप्शन आता है, ईपी वाले ऑप्शन पे हम टैप करेंगे और यहाँ से अपने ईपी को सेट कर लेंगे। तो मैं दो सौ रख लेता हूँ। इसके बाद हम जंप हाइट पे आएंगे और यहाँ से अपने जंप हाइट को सेट कर लेंगे। तो गाइस मैं तो कहता हूँ आप हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने ज़्यादा जंप हाइट सेट कर लिया तो आपकी जो रेगुलर गेमिंग होती है वो मूवमेंट स्पीड बिगड़ जाएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, मैं हंड्रेड पे सेट कर लेता हूँ। इसके बाद ऑप्शन आता है अनलिमिटेड एमओ। तो गाइस इसका मतलब क्या है, अगर आप इसे एस पे सेट करेंगे तो आपको अनलिमिटेड ग्लूवाल एमओ ग्रेनेड नहीं मिलने वाले हैं। तो गाइस मैं आपको कहूँगा इसे नो कर देना ताकि आपको अनलिमिटेड ग्लूवाल एमओ में मिल सके। इसके बाद ऑप्शन आता है लोड आउट का। तो लोड आउट पे गाइस आपको नो सेट कर देना है, कोई दिक्कत उससे नहीं होगा। नेक्स्ट ऑप्शन आता है करेक्टर स्किल। तो गाइस मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप आलोक लेके खेलते हो, क्रोनो लेके खेलते हो, तो इस सारी चीज़ की एबिलिटी इस पर सेट रहेगी। अगर आप इसे नो कर दोगे तो उसकी एबिलिटी ख़त्म हो जाएगी। तो मुझे करेक्टर स्किल चाहिए तो मैं एस कर देता हूँ। अब गाइस नीचे के दो और ऑप्शन बचे हैं, तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट सेट रहने देना है, उनको नहीं छेड़ना है। इसके बाद हम ऑब्जर्व पे आ जाएंगे। अब गाइस मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है डेथ एक्सपेक्टेड। इसका मतलब है गाइस जब भी आपकी पेटी बन जाती है, समाधि बन जाती है, तो आप दूसरे बंदे को वॉच कर सकते हो। तो यहाँ से आपको एस सेलेक्ट कर लेना है या अपने अकॉर्डिंग इसे नो भी सेट कर सकते हो। इसके बाद ऑप्शन आता है ब्लॉक एमुलेटर। इसका मतलब ये होता है गाइस, अगर हम इसे एस पे सेट करके रखेंगे तो जब भी हम किसी बंदे को किल करते हैं तो वो बंदा हमको वॉच कर सकता है। अगर हम इसे नो कर देंगे तो वो बंदा हमको वॉच नहीं कर पाएगा। तो मैं इसे एस पे सिलेक्ट कर लेता हूँ ताकि मुझे बंदे लोग वॉच करें जब मैं उनको किल कर दूँ। इस एडवांस सेटिंग को हम सेट नहीं कर पाएंगे because guys इसको सेट करने के लिए हमें एक अलग तरह की custom card की ज़रूरत होती है। तो अगर आप इसे सेट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया स्क्रीन पे, इस तरह की custom card की आपको ज़रूरत पड़ेगी एडवांस सेटिंग के लिए। सो गाइस आप नीचे देख सकते हो कंफर्म का ऑप्शन है, आपको यहाँ से कंफर्म कर देना है।
कंफर्म करने के बाद कुछ इस तरह का पेज ओपन होके आ जाता है। इस-, इसके बाद जिसे भी आप इनवाइट करना चाहते हो नीचे इनवाइट का ऑप्शन है, सिंपली उसके ऊपर आपको सर्च कर लेना है। चलिए मैं सर्च कर लेता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो जैसे मैं उसके ऊपर टैप किया मेरे फ्रेंड लिस्ट में से सारे फ्रेंड लोग का नाम आ जाता है। चलिए मैं इनवाइट कर लेता हूँ। तो मैं आदम के साथ आज खेलने वाला हूँ, उनको नानी याद दिलाने वाला हूँ, तो सिंपली उनको इनवाइट कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो भाई आदम भाई साहब आ चुके हैं। तो चलिए अब मैं भी ऐड हो जाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो हम दोनों एक ही रो में हैं। तो गाइस ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है, सिंपली आपको क्या करना है, प्रिंस चाहता है कि अपने राइट वाले रो में ट्रांसफ़र हो जाए तो सिंपली उसके ऊपर टैप करेगा और इसके बाद कंफर्म कर देगा। तो आप देख सकते हो गाइस हम अलग-अलग रो में हो चुके हैं। अब इस गेम को हम स्टार्ट कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना यार। चलिए जल्दी लौटते हैं एक न्यू वीडियो अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you for watching guys.